Hello dear friends, welcome to our channel Baal study में आप लोग का स्वागत करता हूं। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कक्षा 10वीं का इतिहास का चैप्टर 3, जिसका नाम है हिंद चीन में राष्ट्रवादी आंदोलन का हम लोग जो है इस वीडियो में dirgh uttariya prashn को देखने वाले। तो अभी तक अगर इसका अति लघु उत्तरीय और लघु उत्तरीय प्रश्न नहीं देखे हैं तो उसका लिंक है हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो आप वहाँ से जाके ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक ना। चलिए ये इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन देखिए है कि हिंद चीन उपनिवेश स्थापना का उद्देश्य क्या था। तो हिंद चीन उपनिवेश स्थापना का उद्देश्य क्या था, इसका देखिए उत्तर हो जाएगा यहाँ पे कि हिंद चीन उपनिवेश की स्थापना का निम्नलिखित उद्देश्य था। क्या क्या था, चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन देखिए कि व्यापारिक प्रतिस्पर्धा, सॉरी पहला देखिए हो जाएगा कि व्यापारिक प्रतिस्पर्धा का सामना करना, यानी जो पहला कारण था व्यापारिक प्रतिस्पर्धा का सामना करना। देखिए है कि फ्रांस द्वारा उपनिवेश स्थापित करने का पहला उद्देश्य एवं ब्रिटिश कंपनियों से व्यापारिक प्रतिस्पर्धा का सामना करना था, ठीक ना। दूसरा देखिए कच्चे माल एवं बाजार की जरूरत, औद्योगिकीकरण के लिए कच्चे माल की आपूर्ति उपनिवेश से ही होती थी एवं उत्पादित वस्तुओं के लिए बाजार भी उपलब्ध होता था। ये देखिए दूसरा हो जाएगा। तीसरा देखिए कि असभ्यों को सभ्य बनाना, इस ये देखिए हो जाएगा कि फ्रांसीसियों का मानना था कि पिछड़े समाजों को सभ्य बनाने का दायित्व तो हम गोरे लोगों को है। जो फ्रांसीसी जो था ना, फ्रांसीसी का मानना था कि जो, जो पिछड़े जो लोग हैं उसको सभ्य बनाने का दायित्व तो किसका है, गोरे लोग को, मतलब वे लोग को, ठीक ना। चलिए देखिए है इसमें और देखिए कि कृषि उत्पादकता बढ़ाना, फ्रांसीसियों ने कृषि उत्पादकता बढ़ाने के लिए नहरों एवं जल का प्रबंध किया। दलदली भूमि, जंगल आदि में कृषि को बढ़ाया जाने लगा। इसके कारण ही वियतनाम विश्व का तीसरा सबसे बड़ा चावल निर्यातक देश बन गया। जो कि मतलब फ्रांसीसी जो था कृषि के लिए क्या किया, जो जगह जो खराब वगैरह ये सभी था उसको सुधार करने लगा। जैसे जंगल था वहाँ पे जंगल वगैरह फंसा के क्या किया गया और कृषि के लिए मतलब भूमि तैयार किया गया। फिर सिंचाई के लिए नहर वगैरह ये सब का प्रबंध किया गया, ठीक ना। अब देखिए कैथोलिक धर्म का प्रचार, देखिए कि फ्रांसीसियों ने अपने सैनिक बल के द्वारा 20वीं शताब्दी के आरंभ तक पूरे हिंदी चीन पर कैथोलिक धर्म को फैलाया। फिर देखिए शिक्षा द्वारा कब्जा, फ्रांसीसी चीनी भाषा को हटाकर अपनी भाषा में शिक्षा देने लगा। जो फ्रांसीसी जो चीनी था, ठीक ना, वो अप, भा, चीनी भाषा जो फ्रांसीसी जो था चीनी भाषा को हटाकर अपनी भाषा में शिक्षा देने लगा। आम लोगों को शिक्षा से दूर रखा गया। स्कूल की अंतिम साल की परीक्षा में अधिकतम स्थानीय बच्चों को फेल कर दिया जाता था। जैसे आम लोग जो था मतलब गरीब जो लोग था उसको क्या किया जाता था, शिक्षा से दूर कर दिया जाता था। और जो कुछ कुछ जो लोग था जो पढ़ लिख लेता था उसको क्या किया जाता था, अंतिम जो परीक्षा उसमें क्या कर दिया जाता था, फेल कर दिया जाता था, ठीक है। ये था देखिए पहला का उत्तर। चलिए अब हम लोग देखिए दूसरा देखते हैं।
दूसरा क्या है देखिए कि माइली गांव की घटना क्या थी, इसका क्या प्रभाव पड़ा। जो माइली गांव एक देखिए गांव का नाम था माइली, ठीक ना, उसमें एक घटना घटा था जहाँ पे है जो ना मतलब बहुत सारे गोली चला था। चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए इसका देखिए उत्तर हो जाएगा कि माइली गांव की घटना, लिख के डैश दीजिएगा आप लोग। देखिए है कि माइली गांव दक्षिणी वियतनाम में स्थित एक गांव है। माइली जो गांव है कहाँ स्थित है, तो दक्षिणी वियतनाम में एक स्थित गांव था। अमेरिकी सेना ने इस गांव को घेर कर पुरुषों को मार डाला। अमेरिकी जो सेना था वियतनाम में घुस के माइली गांव में घुस कर क्या किया कि जो वहाँ के जो पुरुष था उसको क्या किया, मार दिया तथा औरतों बच्चियों को बंधक बनाकर कई दिनों तक इनके साथ सामूहिक बलात्कार करता रहा। और जो औरत जो था और बालिका जो थी, लड़की वगैरह जो थी, उसके साथ क्या किया गया, बहुत दिन तक क्या किया, बंधक बनाकर उसके साथ सामूहिक बलात्कार किया गया, यानी बहुत सारे लोग मिल मिल के मतलब उसके बलात्कार किए। बोला फिर कुछ दिनों बाद इन्हें भी मारकर पूरे गांव में आग लगा दिया। फिर गांव में क्या किया कि इनको भी मार के और फिर गांव में आग लगा दिया। लाशों के बीच दबा हुआ एक बूढ़ा बच गया था। लाशों के बीच एक बूढ़ा क्या हो गया, बच गया था। जैसे बहुत सारे को मारा गया तो वहाँ पे एक जो बूढ़ा था वो क्या हो गया, बच गया। इस घटना को विश्व के सामने उजागर किया और वही जो बूढ़ा व्यक्ति जो था क्या किया कि इस जो घटना जो घटा था माइली गांव की घटना, इसको क्या किया, पूरे विश्व के सामने क्या किया, उजागर किया, यानी सभी विश्व को बताया। माइली गांव की घटना का विश्व के सामने उजागर होने के बाद अमेरिकी सेना का पूरे विश्व में आलोचना होने लगी, यानी कि पूरे विश्व में क्या होने लगा, अमेरिकी सेना का आलोचना होने लगा। तब अमेरिकी राष्ट्रपति निक्सन को शांति के लिए पांच सूत्री योजना की घोषणा करना पड़ा। ये था माइली गांव की कहानी, ठीक ना। माइली गांव की घटना क्या थी ये हम लोग देख चुके हैं, ठीक ना। चलिए अब हम लोग देखते हैं तीसरा नंबर क्वेश्चन। तीसरा नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है कि राष्ट्रपति निक्सन के हिंद चीन में शांति के संबंध में पांच सूत्री योजना क्या थी, इसका क्या प्रभाव पड़ा। हम लोग अभी देखें ना कि पांच सूत्री योजना जो है लागू किया गया था, तो वही देखते हैं अब अगला क्वेश्चन में है। तो इसका देखिए उत्तर हो जाएगा कि राष्ट्रपति निक्सन ने हिंद चीन के संबंध में पांच सूत्री योजना की घोषणा की थी जो निम्नलिखित है। देखिए क्या क्या था जो देखिए, पहला देखिए कि हिंद चीन की सभी सेनाएं युद्ध बंद, बंद कर अपने स्थान पर रहे। जो हिंद चीन की जो सभी सेनाएं जो थी वो क्या करे कि युद्ध बंद कराओ अपने स्थान पर, मतलब युद्ध बंद कर दे, जो युद्ध चल रहा है उसको क्या कर दिया किया जाए, वहीं पर स्टॉप कर दिया जाए और अपने अपने स्थान पे वो सभी लोग चले जाए। दूसरा देखिए कि युद्ध विराम की देख रेख अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक करे, और जो युद्ध जो चल रहा था उसका जो देख रेख है वो अंतर्राष्ट्रीय यानी दूसरे देश के पर्यवेक्षक करेंगे। इस दौरान कोई भी देश अपनी शक्ति बढ़ाने का प्रयत्न नहीं करेंगे। ये जो तीसरा जो था, जो है जो चल रहा था युद्ध, उस दौरान जो है कोई भी देश चाहेगा तो अपना शक्ति बढ़ाने का प्रयास करेगा, यानी दूसरे से झगड़ेगा, लेकिन वही मना किया गया था कि इस दौरान जो है कोई भी जो देश है अपनी शक्ति बढ़ाने का प्रयत्न नहीं करेगा। चौथा देखिए कि युद्ध विराम के दौरान सभी तरह की लड़ाइयाँ बंद रहेगी। युद्ध विराम के दौरान जो है सभी तरह की लड़ाइयाँ बंद रहेगी। और पांचवा है कि युद्ध विराम का अंतिम लक्ष्य समूचे हिंदी अति समूचे हिंद चीन में संघर्ष का अंत होगा। समूचे मतलब समझ रहे हैं ना, पूरा, समूचे मतलब पूरा। ये था देखिए पाँच, इसका जो है था पाँच सूत्री योजना जो था ये था पांचों, हम इस वीडियो में आपको दिखा दिए, ठीक ना। और आप लोग इसको क्या कीजिएगा, कॉपी में नोट करते जाइएगा। चलिए अब हम लोग देखते हैं चौथा नंबर क्वेश्चन। चौथा नंबर देखिए क्वेश्चन देखिए क्या है कि फ्रांसीसी शोषण के साथ साथ उसके द्वारा किए गए सकारात्मक कार्यों की समीक्षा करें। जो फ्रांसीसी जो था वो शोषण कर रहा था सभी के साथ, सबके साथ कर रहा था ना, और उसके साथ सकारात्मक कार्य भी किया गया था, मतलब कुछ अच्छा काम भी किया गया था, उसके बारे में बताना आपको, ठीक ना। तो इसका देखिए उत्तर हो जाएगा कि फ्रांसीसी शोषण के साथ साथ हिंदी चीन में कई सकारात्मक कार्यों को भी किया जो निम्नलिखित है। पहला देखिए क्या है कि फ्रांसीसी ने नहरों एवं जलाशयों का समुचित प्रबंध किया ताकि कृषि की उत्पादकता को बढ़ाने के लिए सिंचाई किया जा सके। जो फ्रांसीसी लोग जो था क्या किया कि जलाशयों और नहरों का समुचित प्रबंध किया ताकि क्या किया जाए कि कृषि किया जाए अच्छे ढंग से, ठीक ना, कृषि करने में किसी तरह की बाधा उत्पन्न ना हो। दूसरा देखिए कि बंजर एवं कृषि के लिए अयोग्य भूमि को योग्य बनाकर कृषि क्षेत्र को बढ़ाया गया। हम लोग पहले क्वेश्चन में ही देख चुके थे ये सभी के बारे में, जो बंजर और कृषि जो अयोग्य जो भूमि था, मतलब खेती जहाँ पे नहीं हो सकता उसको खेती के योग्य बनाया गया और उसमें खेती को बढ़ावा दिया गया। तीसरा देखिए कि कृषि के क्षेत्र में फ्रांसीसी प्रयासों ने वियतनाम को विश्व का तीसरा बड़ा चावल निर्यातक देश बना दिया। और इस तरह से क्या हुआ कि प्रयास करते रहा फ्रांसीसी, और फिर क्या हुआ कि जो फ्रांसीसी जो था वियतनाम को क्या किया, विश्व का तीसरा बड़ा चावल निर्यातक देश बना दिया। चौथा देखिए कि एक विशाल रेल मार्ग का निर्माण किया गया। जो फ्रांसीसी जो था वो एक विशाल रेल मार्ग का निर्माण किया और सड़क वगैरह भी बनाए थे। पांचवा देखिए कि पुरानी शिक्षा के स्थान पर लोगों को आधुनिक शिक्षा फ्रांसीसी भाषा में दिया जाने लगा। क्या किया, जो फ्रांसीसी जो लोग था, फ्रांसीसी मतलब पुरानी शिक्षा के स्थान पर क्या किया गया, यानी पुरानी शिक्षा को हटाकर आधुनिक शिक्षा, आधुनिक मतलब नया शिक्षा क्या किया गया, फ्रांसीसी भाषा में देने जाने लगा। अब चलिए हम लोग लास्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पांचवा नंबर क्वेश्चन है कि हिंद चीन में राष्ट्रवाद के विकास का वर्णन करें। इसका देखिए हम लोग उत्तर देखते हैं। इसका उत्तर देखिए हो जाएगा यहाँ पे है कि हिंद चीन में राष्ट्रवादी भावनाओं के कारण फ्रांसीसी युवाओं को शुरू से ही समय समय पर विद्रोह का सामना करना पड़ रहा था। फ्रांसीसियों को क्या क्या यहाँ पे फ्रांसीसियों कर लीजिएगा यूँ, ठीक ना। फ्रांसीसियों को जो है शुरू से ही समय समय पर विद्रोह का सामना करना पड़ रहा था। बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ प्रारंभ तक, यहाँ पे देखिए तकिया लिखा गया, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, तक कर लीजिएगा, तक और भी अधिक हो गया। इसी बीच इसी बीच देखिए फान बोई चाऊ ने the history of loss of Vietnam नामक पुस्तक लिखकर लोगों में राष्ट्रवाद की भावना को और भी बढ़ा दिया। इसी बीच जो था एक व्यक्ति जो था कौन, फान बो फोन फान बोई चाऊ ने एक बुक लिखा था, ठीक ना, जिसका नाम है history of loss of Vietnam. ये देखिए ऑब्जेक्टिव में देखिए पूछा भी जाता है कि history of the history of loss of Vietnam के लेखक कौन है, तो आप लोग बोलिएगा कि फान बो चाऊ, ठीक ना। तो ये क्या किए कि मतलब एक पुस्तक लिख कर राष्ट्रवाद की भावना को क्या किया और भी बढ़ा दिया। इसका देखिए इसमें आगे देखिए कि हिंद चीन के लोगों के राष्ट्रवाद का फायदा उठाते हुए हो ची मिन ने उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में वियतनाम के बिखरे हुए राष्ट्रवादी गुटों को एकजुट कर एकजुट कर वियतनाम कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किया था। यह पार्टी लोगों में राष्ट्रवाद के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया। अतः प्राण शिष्यों के शोषण से परेशान तथा राष्ट्रवाद से प्रेरित होकर हिंद चीन में आंदोलनों का शुरुआत होने लगा था। तो ये देखिए लास्ट क्वेश्चन था, हम लोग इसका भी आंसर देख लिए। तो आप लोग इसका क्या कीजिएगा कि वीडियो को रोक रोक के ये सभी को क्या कीजिएगा, लिखते जाइएगा, ठीक ना, कॉपी में नोट करते जाइएगा। इसलिए देखिए अच्छे से लिख के लाते हैं ताकि आप लोग को लिखने में कोई दिक्कत ना हो। तो वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और दोस्तों के पास भी शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी इसको लिख पाए, ठीक ना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।